पश्चिम बंगाल में ट्रणमूल कॉंग्रेस के सांसत कल्यान बनर जी के एक वाइरल वीडियो पर सियासी बवाल मच किया है आरोप है कि वीडियो में कल्यान बनर जी ने देवी सीता को लेकर अपमान जनक भाशा का स्तमाल किया है जिससे वो विवादों में घेरे तो उनके खिलाफ FIR भी दच करवाई गई आखिर क्या है पूरा मामला इस रपॉर्ट में देखिए पश्चिम बंगाल में चुनावों से पहले ट्रणमूल कॉंग्रेस की मुश्किले बढ़ती जा रही है अब TMC सांसत कल्यान बैनर जी ने TMC को विवादों में डाल दिया है दरसल कल्यान बैनर जी का सोशल मीडिया पर एक विवादित बयान बाजी का वीडियो वाइरल हो रहा है जिसमें वो देवी सीता पर आपतिजनक टिपनी करते हुए नजर आ रहे हैं उनके विवादित बयान पर बीजेपी ने तीखे आलोचना की है जिसके बाद हावडा की गोलाबारी थाने में उनके खिलाब F.I.R दर्च कराई गई पुलिस में दर्च कराई गई रेपोर्ट में कहा गया कि बैनर जी के बयान से बंगाली समाज आहत हुआ है वहीं बीजेपी नेता लौकेट चटर जी ने T.M.C. सांसत के बयान पर कहा कि वह हमारी परमपरा रामाइन और महाभारत का अपमान कर रहे हैं इसका जवाब उन्हें 2021 में मिलेगा दरसल सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहे वीडियो में कल्यान बैनर जी एक कहते हुए पाई गए कि सीता ने भगवान राम से कहा कि अच्छा हुआ मेरा हरन रामन द्वारा किया गया था ना कि उनके चेलो द्वारा नहीं तो मेरा हश्र भी हातरस जैसा होता फिलाल इस मामली की पुलिस जाच कर रही है लेकिन उनकी विवादित बयानवाजी से राजे में सियासी पारा तेजी से चड़ने लगा है तो वहीं चुनाव से पहले ममताबैनर जी की मुश्किले भी काफी बढ़ गई है वही टीम से सांसत के बयान पर बीजेपी निता लॉकेट चेटर जी ने ममताबैनर जी पर भी निशाना सादा और कहा महिला सीयम होने के बावजूत पश्चिम बंगाल में सबसे ज़्यादा रेप होते हैं उन्हें पहले अपने राजे को देखना चाहिए और फिर यूपी राजिस्तान या बिहार को देखना चाहिए वहीं वीजेपी निता और मिगहले के पूर राजपाल तथागत रॉय ने भी कल्याण बैनर जी के बयान की निन्दा की है तो वहीं विवाद बढ़ने के बाद कल्याण बैनर जी के बयान पर भाजियूमो के सदस्ते आशिष जयस्वाल ने फायार दर्च कराई है आशीश के मुताबिक बैनर जी के बयान से बंगाली समाज काफी नराज है साथ ही आशीश जस्वाल ने कल्यान बैनर जी से माफी की मांग भी की है वही हाबड़ा में मैथली समाज ने कल्यान बैनर जी के बयान की निंदा की है अपनी विवादित बयानबाजी से कल्यांट सिंग अब चोतरफा फ़स गए हैं और उन्हें इसका खाम्याजाय चुनावों में भिभरना पड़ सकता है यानि कि मम्ता के लिए कल्यांट सिंग का बयान मुसीवत बन सकता है सीता माता पर विवादे टिपड़ी कर त्रण्मूल कॉंग्रेस के सांसत कल्यांट बनर जी बुरी तरह विवादों से घिर गए हैं जहां एक और उनकी खिलाफ FIR भी दर्ज हो चुकी है तो दूसरी तरफ बंगाल में उनके बयान पर सियासत तेज हो गई है बीजेपी के साथ साथ बंगाली समाज के लोग उनके बयान की निंदा कर माफी की मांग कर रहे हैं कैपिटल टीवी के साथ बने रहने के लिए आप सबका धन्यवाद अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें शेयर करें और कैपिटल टीवी को सब्सक्राइब करना ना भूलें अपने सुझाओं में कमेंट बॉक्स में जरूर दें आप अपना सुधाब हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं हमारे साथ चुर्णे के लिए शुक्रिया